गुड मॉनिंग शात्रों राम राजी इंटर कॉलेज नायर्पूर्ट पीतंपूर अमबेटकर नगर की आनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है मैं अनकुमार गुपता आपका आज छठा लेक्चर लेकर के उपस्तित हूं शात्रों पिछले लेक्चर में हम लोगों स्वासन के बारे में पढ़ा स्वासन के परकार पढ़ा उसकी परिभासाओं के बारे मद्धिन किया अब शात्रों हम आज अद्धिन करेंगे मानो स्वासन तंत्र हम अद्धिन करेंगे मानो स्वासन तंत्र इसका एंग्लिस होगा रिस्पारेटरी सिस्टम आफ इमन इसके कि यह वारे में आजे दिन करेंगे तो चाथों सबसे पहले स्वसंतंत्र सिस्टम ने जब पिभिन अंग एक साथ मिलकर के कोई कार करते हैं तो उसी को तंत्र कहा जाता है स्वासंतंत्र स्वासंतंत्र में इतने अंग एक साथ मिल करके कार करते हैं इसी लिए इसे स्वासंतंत्र कहा जाता है ठीक चातों अब इन सभी स्वासंतंत्रों का नाम जान लेते हैं सबसे पहले होता है नौस नोज इसी में होता है नसल्स कैविटी लेकिन आपके अस्तर तक कच्छा दस्तक के अस्तर में किवल नोज की चर्चा हुई है उसके बाद दूसरा है क्रेस्नी इसके बाद नेक्शट है सवसनी क का ब्रांची को ब्रांच brain लेकिक है नेक्श उसनी का प्रांची और ब्रांची वल्स ये ब्रांच योल्स कई भागों में बटा होता है अभी हम फेगर में दिखाएंगे इसके बाद लास्ट का उतार फेफड़ा फुफुस लंक्स ठीक है और लंक्स में जो है तमाम छोटे-छोटे गुवा पाई जाती हैं कोस का पाई जाती है जिसे कूपि का कोस या आलोलर का कहते हैं जब तो ध्यान रखेंगे कूप का जो है स्वाचन तंत्र का भाग है इसके के बाद लास्ट जो है रुधिर वाहिकाएं जिसे इंग्लिस में कैप लेस का जाता है तो स्वसन तंत्र में कौन-कौन से भाग है नासादवार नोज ग्रसनी फेरिंग्स कंठ लेरिंग्स स्वासनली ट्रेकिया स्वसनी ब्रांचस स्वसनी का ब्रांचियोल्स फुफुस लंग्स कौपिका कोस आलूलर रुधिर वाहिका कैप लीज इतने जो है नस्वसन तंत्र में अंगपाय जाते हैं यह सारे तंत्र मिल करके एक साथ कार करते हैं जिसके कारण से हमारा स्वसन की प्रक्रिया आसानी से होती रहती है अब नासे द्वार जो है नासा द्वार जैसा नोज में देखते हैं यहाँ पर छोटे छोटे रोम पाया जाते हैं इन रोमों का काम है मिट्टे या धूल की कणू या छोटे जीवानों को रोकना इसके बाद ग्रशनी कं कि यह जो है ग्रशनी जो है एक कीप नमा सनचना होती है जैसा कि हम आपको अगर फीगर में दिखाएं इतना भाग देखें पहले नोज है फिर फैरिंग्स है कीप नमा सनचना होती है क्योंकि इसमें दो तरीके नलका या करके मिलती है पहले नलका इधर रहा रही है नासो फैरिंग्स दूसरा रहा है औरियो फैरिंग्स यह दोनों आकर के मिलती है एक और नलका के मिलती है जिसे कहते हैं लैरिंग फैरिंग्स ठीक है यह तीनों आकर के मिलते हैं तो इस फिगर को बाद में समझते हैं बस केवल हम नाम जान ल गड़े से नीचे वक्ष गुहात तक छोटी सी नली का दौरा खुलती है जिसे ट्रैकिया या स्वास नली कहा जाता है या ट्रैकिया नीचे की तरफ आपकर के दो बागों में मड़ती है एक भाग को ब्रांचस कहा जाता है इस प्राइट और लेफ्ट दाइय और बाइं इस ब्रांचश में बढ़ता है और यह प्रांचश दी इसमें अब फीगर से समझते हां जैसे हमारा यह फीगर है इसमें नोस, फेरिंग्स, लेरिंग्स, ट्रेकिया ट्रेकिया में देख रहे हैं कुछ लाइनदार समझना है दिख रहे हैं ये लाइनदार सीहकार की कार्टिलेज बून की हड़ियां होती है जो ट्रेकिया को फैलने में मदद करती है जब इसमें एयर फिल होता है यह फैलता है और इसके बाद यह ट्राइक यह चोटे चोटे ब्रांचस यह जो है ब्रांचस है ब्रांचस है इसको फिर से इवा लिखते हैं यह ब्रांचस है यह ब्रांचस अंदर की तरफ जाकर के अंदर की तरफ देख रहे हैं तमाम साखाओं में बटा हुआ है यह जो साखाओं बटी हैं यह ब्रांचस के ही पार्ट हैं साखाओं हैं यह अलग अलग नाम से जानरे जाते हैं परन तो आप किया इतना नहीं पढ़न इसके बाद यहां आप जो है कुछ गोल-गोल सनाचनाय देख रहे हैं इसटनी भी गोल-गोल सनाचनाय है इनगी को कहा जाता है कूपीका या अलॉलर कहा जाता हच शैचे पूरा जो सनाचना है कि यह लंक्स है कि यह लंग्स है ठीक है लंग्स देख रहे हैं दो आवरों से घिरा हुआ है एक बाहर की तरफ एक अंदर की तरफ बाहर की तरफ जो है यह पेरी कार्डियल इसे कहा जाता है पेरी कार्डियल और जो अंदर है उसको कहा जाता है इसको प्लूरा इसको लंग्स के कबर को प्लूरा कहा जाता है और जो ठाका हुआ है लंग्स को इसको प्लूरा कहा जाता है एक जो अंदर की तरफ है इसको कहा जाता है विसरल प्लूरा और जो पाहर की तरफ है इसे कहा जाता है पेराइटल प्लूरा पेराइटल और फिर प्लियूरा पेराइटल प्लियूरा कहा जाता है इसके बाद आप नीचे की तरब देख रहे हैं डाइफ प्रॉम ये डाइफ प्रॉम है जो ससन में मदद करता है इसके बाद साइड में देख रहे हैं रिप्स है दोनों साइड में लगा हुआ है रिप्स है रिप्स और डाइफ प्रॉम ससन के प्रक्रिया में मदद करते है तो ये तो केवल हमारा हुआ सिस्टम के भाद ठीक है यह तो सश्वशन अंग के नाम और उनके भाग हो गए यह तो इंगलिस में लिका हुआ फिगर है और यह दूसरा जो फिगर दिया हुआ है यह आपके बुक का हिंदी में दिया हो जो लुदों फिगर में देख लीजीएगा और जिप्स की जहां तक बात होती है जिप लंग्स को चालतब से कवर किया रहता है जिसके गांग से वह सुरच्चित होता है और आसानी से उसमें स्वासन की प्रक्रिया होग पाती है तो ठीक शात्रों आज के बल हम लोगों ने इतना अध्यन किया कि स्वासन अंगों के नाम और इनका कारी किस प्रकार से होता है और यह स्वासन की प्रक्रिया किस प्रकार से मनुश्य में होती है इसके बारे में हम कल दिन करेंगे चात्रों चात्रों सभी लोग हूमवर करके नहीं दिखा रहे हैं तो सबसे रिक्वेस्ट है कि सारे लोग हूमवर करके हमारे personal number पर जरूर वाटसप करें और किसी को कोई समस्या होती है वो जरूर हमसे call करके बात कर सकता है कभी भी anytime करने में उसको समस्या होती है तो कभी भी करके हमारे वार्टसप नंबर पे कर दे हम तुरंत उसका रिप्लाइद कर दिया करेंगे ओके चात्रों कल हम पढ़ेंगे सवसन की प्रक्रिया आज तो किवल हम लोगों ने सवसन तंत्र के बारे में अध्यन किया ठीक है ओके मिलते हैं ने स्क्लाशे में थैंक यू